नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। मोदी सरनेम मानहानि मामले में डिस्क्वालीफाइड सांसद राहुल गांधी बारह तुगलक लेन से हुए आउट। मां सोनिया का घर बना नया ठिकाना, सरकारी बंगले की चाबी लोकसभा सचिवालय को सौंपा। Mafia Atiq Ahmed के सताए लोगों को वापस मिलेगी जमीनें, योगी सरकार आयोग बनाने पर कर रही विचार, जल्द मिलेगा पीड़ितों को न्याय। सत्यपाल मलिक के आरोपों पर Amit Shah का लाउड एंड क्लियर पलटवार, कहा अगर मलिक सही है तो जब वो राज्यपाल थे तब क्यों थे चुप। पश्चिम बंगाल के Kaliyaganj में बलात्कार के बाद नाबालिग लड़की की हत्या, प्रदर्शन कर रहे लोगों पर जमकर लाठीचार्ज, जल्दबाजी में शव लेकर भागी पुलिस, बीजेपी ने उठाए सवाल। Ajit Pawar के बयान से महाराष्ट्र में फिर गरमाई सियासत, जताई मुख्यमंत्री बनने की इच्छा, मिलने लगी भी बधाइयां, समर्थन में पोस्टर भी लगे। आज खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात डिस्क्वालीफाइड सांसद राहुल गांधी की बढ़ती मुसीबतों की। आज राहुल गांधी ने सांसद के तौर पर मिला दिल्ली के बारह तुगलक लेन स्थित आधिकारिक आवास को खाली कर दिया है। राहुल गांधी ने अपना सारा सामान अपनी मां सोनिया गांधी के घर दस जनपथ में शिफ्ट कर दिया है। साथ ही सरकारी बंगले की चाबी लोकसभा सचिवालय को सौंप दी है। तो वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी Modi surname case में लगातार फंसते जा रहे हैं। अभी तक राहुल गांधी ने हाईकोर्ट में अपील नहीं की है। साथ ही मोदी सरनेम मानहानि मामले में ही राहुल गांधी के वकीलों ने पटना हाईकोर्ट में नया हलफनामा दाखिल किया। इस हलफनामे में राहुल के वकीलों ने दोहरे दंड के सिद्धांत की बात कही है। हलफनामे में कहा गया कि मोदी सरनेम मामले में सूरत के कोर्ट से उनको सजा हो चुकी है और एक ही अपराध के लिए दो सजा नहीं हो सकती। आज जिस तरह से राहुल गांधी ने सरकारी बंगला खाली किया, क्या वो जानबूझकर सिंपैथी क्रिएट करना चाह रहे थे?
देखिए, नाखून कटा के ये शहीद बनना चाह रहे हैं। जो काम बड़ी आसानी से कोर्ट की पहली सुनवाई में, लोअर कोर्ट में ही मामला खत्म हो गया होता। ये जिद और अहंकार की वजह से ये सारी चीजें हो रही है। दरअसल जिस हिसाब से सोनिया गांधी गई, तस्वीरें खींची गई, सोशल मीडिया पे कैंपेन हो रहा है, ये विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि मोदी सरकार ने बहुत बड़ा अन्याय कर दिया, राहुल गांधी को घर से बाहर निकाल दिया, इससे कुछ सिंपैथी मिलेगी। कोई सिंपैथी इस तरह की चीजों में नहीं मिलती। ये कांग्रेस पार्टी के रणनीतिकारों की भूल है। देश समझ चुकी है कि इस केस में राहुल गांधी अपनी गलतियों की वजह से फंसते चले जा रहे हैं। हाईकोर्ट जाना था, अभी तक आप गए नहीं। खैर, खबर आई है कि सोमवार को ये हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे, लेकिन वहां जाने से कोई फायदा नहीं होगा अगर यही जिद, यही दम्भ इनका लगातार बना रहे तो, क्योंकि हाईकोर्ट में भी जज साहब इनको मौका देंगे कि आप माफी मांग लो। माफी आप नहीं मांगोगे तो कोई भी डिसीजन बदलने वाला नहीं है। जो लोअर कोर्ट में हुआ वही सेशन कोर्ट में हुआ, वही हाई कोर्ट में होगा, वही सुप्रीम कोर्ट में होगा। अब दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि इस सारी चीजों में आपका, आपकी सांसदी गई, घर गया। अब इसके ऊपर कोई ये सोच रहा हो कि कोई बहुत बड़ा राजनीतिक तूफान देश में आ जाएगा, तो ये इनकी गलतफहमी है।
जी, अगली खबर में बात माफिया और उनके साम्राज्य पर योगी सरकार के एक और बड़े एक्शन प्लान की। ये खबर किसी से छिपी नहीं है कि किस तरह से माफिया अतीक और उसके भाई अशरफ ने प्रयागराज सहित कई शहरों में दबंगई से जमीनें कब्जा कर ली थी, पर अब पीड़ितों के न्याय पर योगी सरकार एक्शन की तैयारी में है। खबर है कि कब्जा की गई जमीनें पीड़ितों को वापस लौटाई जा सकती है। इस पर योगी सरकार मंथन कर रही है। बताया जा रहा है कि इसके लिए योगी सरकार आयोग का गठन करेगी, जिसकी रिपोर्ट पर कब्जा की गई जमीनें लौटाने का निर्णय लिया जाएगा। क्या कुछ एक्शन प्लान तैयार किया जा रहा है?
देखिए, एक्शन प्लान बहुत ही क्लियर है। कई सारी जमीनें, सैकड़ों में इसकी संख्या है, जिसे अतीक अहमद ने जबरदस्ती करके अपने नाम करवा लिया। कहीं डरा के, कहीं धमका के, कहीं 5 लाख की चीज 5000 में खरीद के, इस तरीके से इसने ये पूरा साम्राज्य अपना क्रिएट किया। अब योगी आदित्यनाथ तो योगी आदित्यनाथ हैं, एक से एक आइडिया लेकर के आते हैं। तो जितने सताए हुए लोग हैं, अतीक अहमद के गुंडागर्दी से जो लोग सरेंडर कर गए, जिनका कोई सुनवाई कहीं नहीं हुआ, उसकी सुनवाई योगी आदित्यनाथ करेंगे। और जिस हिसाब से कोई गांधी बता रहा है अतीक को, तो कोई महान मुस्लिम लीडर बता रहा है। आज एक और खबर आई और वो अपने आप में ये तमाम सेकुलरवादियों, ये दलाल पत्रकारों, ये लिबरल कहने वाले लोग, ये मुस्लिम वोटों के पीछे अपनी सब कुछ दांव पे लगाने वाले लोगों के ऊपर बहुत बड़ा तमाचा है। तमाचा ये है कि अलकायदा के तरफ से बाकायदा चेतावनी दी गई है कि अतीक और असद की जो मौत हुई है उसका बदला अलकायदा, मतलब ये अतीक अलकायदा का आतंकी निकला है। अदरवाइज ऐसे बहुत सारे लोगों की मौत होती है, अलकायदा या आईएसआईएस या लश्कर तैयबा इस तरह के बदला लेने की कार्रवाई का की घोषणा तो कभी नहीं करता। तो ये बात सोचने और समझने की है कि अतीक का आतंकियों से क्या रिश्ता है और जो लोग अतीक के लिए खड़े थे आज उनके चेहरे पे कालिख पुत गई है।
जी, अगली खबर में बात जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक के आरोपों पर अमित शाह के जोरदार पलटवार की। एक कार्यक्रम के दौरान अमित शाह ने सत्यपाल मलिक के पुलवामा वाले बयान का पलटवार करते हुए कहा कि बीजेपी से अलग होने के बाद ही उन्हें ये सारी बातें क्यों याद आने लगी, उनकी आत्मा उस वक्त क्यों नहीं जागी जब वो सत्ता में बैठे थे। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने ऐसा कुछ नहीं किया जिसे छिपाना पड़े। ये बयान शाह ने ऐसे वक्त में दिया है जब जम्मू कश्मीर में सत्यपाल मलिक के राज्यपाल रहते हुए 300 करोड़ रुपए की रिश्वत की पेशकश के मामले में सीबीआई ने उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया है, जिस पर विपक्ष ये बार-बार आरोप लगा रही है कि पुलवामा हमले को लेकर सवाल खड़े किए गए और इसीलिए उन्हें समन भेजा गया। पर अमित शाह के इस बयान से विपक्ष सन्नाटे में चला गया है। अमित शाह ने सवाल तो लाजमी पूछा, क्यों उस वक्त चुप थे सत्यपाल मलिक?
देखिए, दो चीजें हैं। एक तो सीबीआई का जो समन है, ये बयानबाजी से पहले का ये केस है। ये जो सीबीआई इस घूस कांड की जो जांच कर रही है वो इस पुलवामा के ऊपर दिए गए बयान के पहले की बात है। इसलिए जो कोई भी ये कह रहा है कि आपने पुलवामा पे सवाल उठाया इसलिए सीबीआई ने आपको बुला लिया, ये लोगों को गुमराह किया जा रहा है। Number one. Number two, Pulwama पे अचानक से आप इस तरह का बयान कि प्रधानमंत्री मोदी ढाबे पे आकर के, भाई जिम कॉर्बेट के जंगल के अंदर कहां पे ढाबा है? ये सतपाल मलिक को ये सीबीआई वालों को लेकर के जाना चाहिए और वहां बताना चाहिए कि यहां बताओ कि किस ढाबे से तुमको प्रधानमंत्री मोदी ने फोन किया था। नंबर वन। नंबर टू, आपको चुप रहने के लिए कहा गया, वो इसलिए कहा गया कि ये बहुत ही सेंसिटिव इशू था। आपके कैलिबर, आपकी जो, आपका जो चरित्र है उसको देखते हुए ये सजेशन दिया गया होगा। आप इस तरह की बातें वहां पे करने लग गए होते तब तो आप हिंदुस्तान को एम्बेरस करने के अलावा कोई चीज नहीं होती। दिक्कत क्या है, जब आप governor थे, जब मलाई चाट रहे थे, तब तो बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी बड़े अच्छे थे। आपको और भी राज्यों का राज्यपाल बनाया गया तब तक आप बहुत अच्छे थे, और जैसे ही आपको लगा कि अब बहुत हो गया, अब प्रधानमंत्री मोदी अब कोई पोजीशन आपको नहीं देने वाले हैं, अचानक से किसान नेता तो जाट नेता तो पता नहीं क्या-क्या बनना शुरू कर दिया आपने, और आप वही भाषा बोलने लग गए जो भाषा पाकिस्तान बोलता है। सतपाल मलिक को ये जरा सा भी, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी का जरा सा भी एहसास नहीं है कि आप उस वक्त governor थे, आपके मुंह से निकला गया, गया एक भी बयान उसे पाकिस्तान किस तरीके से इस्तेमाल कर सकता है। जो व्यक्ति इतना ही ज्यादा इररिस्पांसिबल हो उससे तो कोई पद मिलनी भी नहीं चाहिए। और ये इस तरह के लोगों को governor बना के ये प्रधानमंत्री मोदी को भी इससे चीज का रियलाइजेशन होना चाहिए कि ऐसे अपॉर्चुनिस्ट लोगों को कभी कोई पोजीशन नहीं देनी चाहिए।
जी, अब बात पश्चिम बंगाल में नाबालिग की मौत पर बवाल की। पश्चिम बंगाल के Uttar Dinajpur जिले में रहने वाली 10वीं क्लास की बच्ची अचानक लापता हो गई। बाद में उसका शव मिला। परिवार ने आरोप लगाया कि बच्चे की रेप के बाद हत्या कर दी गई और पुलिस जब पोस्टमार्टम के लिए बच्चे का शव लेने गई तो शव के साथ प्रदर्शन कर रहे लोगों पर पुलिस ने जमकर लाठीचार्ज किया और शव अपने कब्जे में ले लिया। बीजेपी ने पुलिस के इस तरीके पे सवाल उठाए। सुकांत मजुमदार ने पुलिस और प्रशासन की भूमिका पर सवाल उठाते हुए कहा कि पुलिस जानबूझकर मौत को आत्महत्या करार देने पर तुली हुई है। उन्होंने कहा कि बीजेपी इस मामले की कलकत्ता हाईकोर्ट का ध्यान दिलाएगी और सीबीआई जांच की भी मांग की जा रही है। पश्चिम बंगाल की पुलिस इतनी बेरहम कैसे हो सकती है?
देखिए, वहां तो मां माटी मानुष का की सरकार चल रही है। एक बच्चे के साथ क्या हुआ किसी को जरा सा भी उसके प्रति संवेदना भी नहीं है।
ममता बनर्जी ईद मनाने में जुटी हुई हैं, हाँ? तस्वीरें आ रही हैं दुआ पढ़ते हुए, हर जगह तृणमूल वाले बांट रहे हैं और वहां एक बच्चे के साथ ये होता है, पुलिस वाले लाठी चार्ज कर रहे हैं। दिल्ली से ह्यूमन राइट कमीशन की तरफ से फोन किया जाता है, न डीएम फोन उठाता है, न एसपी फोन उठाता है, न उसकी टीम को आने दिया जाता है। ये क्या तमाशा चल रहा है? बच्चे के साथ जुल्म हुआ है और वहां की पुलिस उसे सुसाइड बता रही है और पता नहीं कहां से एक जहर का की शीशी जो है वो लाकर के वहां पर रख दिया गया। बोले भैया आत्महत्या है। ये पुलिस है, ये जेम्स बॉन्ड है, क्या है? पोस्टमार्टम से पहले ही आत्महत्या की कहानी बता दी। शर्म आनी चाहिए वहां की सरकार, वहां की पुलिस को कि आप इस तरह के सेंसिटिव मामले में आप इतने संवेदनहीन कैसे हो जाते हो। दिक्कत क्या है? ममता बनर्जी ने वोट बैंक राजनीति के चक्कर में बंगाल को तबाह और बर्बाद कर दिया है।
जी, आज की आखिरी खबर में बात महाराष्ट्र में जारी राजनीतिक उथल-पुथल की। महाराष्ट्र में इन दिनों अजीत पवार के चर्चे तेजी से चल रहे हैं। उनका अगला कदम क्या होगा, इसी पर सभी की नजरें हैं। इस बीच अजीत पवार ने मुख्यमंत्री बनने की इच्छा जाहिर कर दी है। राजनीतिक माहौल गर्मा दिया है। ताजा बयान में उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी 2024 में होने वाले राज्य विधानसभा चुनाव का इंतजार किए बगैर अभी भी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री पद पर दावा कर सकती है। साथ ही दावा किया 100% महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हम बनेंगे। ये चल क्या रहा है महाराष्ट्र में?
ये तो साफ साफ अब दिखने लग गया है कि शरद पवार और अजित पवार के बीच कुछ न कुछ तो गड़बड़ है। मामला वहां के ओवरऑल पॉलिटिक्स का नहीं रहा, अब ये एनसीपी के अंदर इन फाइटिंग का है। दिल्ली में बयान आता है सुप्रिया सुले का, वो कहती हैं कि कोई बहुत बड़ा धमाका होगा, महाराष्ट्र में होगा, दिल्ली में होगा। उधर अजीत पवार शरद पवार की लाइन से हटके बयान दे रहे हैं और ये भी कह रहे हैं मैं एनसीपी में जब तक जिंदा हूं एनसीपी में रहूंगा। शरद पवार को भी अब एक्शन में आना पड़ा। आज बड़ी लंबी चौड़ी भाषण वो दे रहे थे, इस तरीके से वो पब्लिक अपीयरेंस बहुत यदा कदा करते हैं। तो एनसीपी के अंदर क्राइसिस तो साफ साफ नजर आ रही है और इस क्राइसिस के पीछे क्या हो सकता है, एक आकलन किया जा सकता है। आकलन यह है कि शरद पवार और Ajit Pawar और सुप्रिया सुले, ये तीनों एक अलग किस्म की लड़ाई में बंधे हुए हैं। शरद पवार का उत्तराधिकारी कौन होगा, एनसीपी पे किसकी हुकूमत होगी? शरद पवार अपनी बेटी को मुख्यमंत्री का कुर्सी पे देखना चाहते हैं। अब Ajit Pawar से उनको यह उम्मीद है कि वो राष्ट्रीय राजनीति में जाएं, मतलब वो दिल्ली संभाले और बेटी महाराष्ट्र संभाले। Ajit Pawar को शायद अब ये एहसास हो गया है कि एनसीपी का कोई नेशनल रोल नहीं है और इसलिए महाराष्ट्र से बाहर जाकर के राजनीति करना ये अपने आप को राजनीति से अलग करने के बराबर है। और इसलिए अपने समर्थकों के द्वारा ये इस तरह की चीजें कि वो मुख्यमंत्री बनेंगे, मुख्यमंत्री तो शरद पवार अगर किसी को बनाएंगे तो सुप्रिया सुले होंगे। अब बेटी और चाचा में ये युद्ध चल रहा है। ये त्रासदी है इस देश की कि जहां जहां पारिवारिक पार्टियां होती हैं वहां वहां घर की लड़ाई वो वहां के राजनीति को तय करना शुरू कर देती
जी, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
है। धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।